आजकल एक बाबा के दर्बार में डॉक्टर से मारपीट का मामला बहुत चल रहा है जिससे ये बाबा अचानक हर जगा हेडलाइन्स में आ गए ये बाबा कानपूर के पास करॉली नाम की जगा पर दर्बार लगाते हैं और इनके पास भी बड़ी संक्या में लोग अपनी समस्याएं लेकर आते हैं लेकिन आरोप यह है कि इनके दर्बार में सवाल पूछने वाले एक वेक्ति के साथ पहले धक्का मुक्की हुई फिर उन्हें घसीट कर दर्बार से बाहर निकाल दिया गया दर्बार से बाहर निकलने के बाद बाबा के स्टाफ ने जम कर मार पिटाई की यह आरोप लग रहा है और ऐसा हाल बना दिया कि नाक की हड़ी तक तोड़ दी अब आपके मन में भी सवाल आ रहा होगा कि दर्बार ऐसा क्या हुआ दर्बार में कि बाबा को इतना गुस्सा आ गया उनके स्टाफ के लोगों पर ऐसी पिटाई का आरोप क्यों लग रहा है पहले आपको घटना करम बताता हूँ फिर कहानी के मुख्य किरदार बाबा करॉली के दर्बार के बारे में विस्तार से बताऊंगा और बताऊंगा कि वहाँ जो हो रहा है उससे कैसे परिशानी जो है वो बढ़ती है बागिश्वर सरकार मुँपर पट्टी बंदवाए इस शक्स का नाम है डॉक्टर सिधार्थ चौधरी नौईडा के रहने वाले डॉक्टर सिधार्थ का दावा है कि वो अपनी समस्या लेकर 22 फरवरी कानपुर में बाबा के दर्बार पहुँचे यहां इन्होंने बाबा से अपनी समस्या के लाज के लिए पढ़ची कटवाई इसके बाद दर्बार में डॉक्टर सिधार्थ ने बाबा से कुछ सवाल पूचे जिसकी वज़से कहा सुनी हो गई और बाद में डॉक्टर सिधार्थ के साथ मार पीट हुई अब आपको उस घटना क्रम का वो वीडियो दिखाता हूँ जिसमें डॉक्टर सिद्दाल बाबा से क्या कह रहा है वो सुनाई देता है उसके बाद उन्हें दर्बार से कैसे धक्के मार कर बाहर निकाला वो भी दिखाऊँ जी खुश रही है और मैं नौइडा से आया हूँ और मेरे घर में थोड़ा समस्या यह कि ग्रहकलेश रहता है और किसी ने मुझे बताया कि पितर दोश है आपके उपर तो कई मित्रों ने और मेरे भाई ने बताया कि एक बार आप वहाँ जाईए तो कुछ वहाँ चमतकार होते हैं तो मैं आपका चमतकार देखने के लिए आया हूँ आज यहाँ चमतकार तो कोई होता नहीं है यहाँ जो होता है सब नियम से होता है जी है ना तो बस आपकी क्रिपा हो तो आपका अशिरवाद मिल जाए और महादेव का अशिरवाद तो रहता ही है बिल्कुल क्योंकि सब महादेव की बच्चे है तो आपका अशिरवाद मिल जाए तो सब सही हो जाए शायद बिल्कुल सब अच्छा होना अब अच्छा आप लोग अच मेरे बताया और और भाईने बताया कि व Kerry ये मोलाना का चक्कर किया है te Atéं और को इम को है मामला है हाँ आप बोलते रही है तो मैं भी देखना चाहरा हूं कि आत्मा कैसे निकलती है और कैसे जो है उसके बाद कैसा महसूस किया जाता है उसको मैं महसूस करना चाहरा हूं जड़ा क्योंकि आपका प्रोग्राम भी लाइव चल रहा है अच्छा है महसूस कर लेंगे स वश्षया कर दिखाए आपको चमतकार क्या दिखा दें वह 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 दिखाएे ना जब लीग क्या चाहे ठीओ सब में आपने आत्मा निकाल दी आप परशनें निकलती है ड़कता हां चल और भंधि पूछ लेंगे हर ने लिसकी निकलिंगे है ठीक धन्यबाद जन्यवाद, बहुत बहुत अच्छा लगा आप से मिल कि यह वो बातचीत है, इस बातचीत के बाद डॉक्टर सिदार्थ ने कुछ और सवाल भी किये, जिससे बाबा को लगा कि वो उनका अपमान करने के मकसद से आया, इस पर बाबा नराज हो गए और स्टाफ से बाबा को उस व्यक्ति को डॉक्टर को बाहर निकालने के लिएका, इसके बाद क्या हुआ वो भी देखिए तो किस तरह से धक्ये देकर उस व्यक्ति को निकाल दिया गया, वो भी दिख रहा है, और बाबा जी बड़े गुस्से में, पगलाट पगलाट के लिए, और उसके बाद पीटने की भी बात है, आम तोर पर हमारे हां संतों, धर्म गुरू और बाबाओं को शांत स्वभाव का समझा जाते हैं, वो भले कुछ भी करें, धर्म का प्रचार प्रसार करें, या लोगों के समस्या आए, ठीक करने का दावा करें, लेकिन वहवार में तो कम से कम सौम में हो, बाबा जैसा वहवार हो, शान दिखाई देते हैं, लेकिन मार पिटाई जैसी गटना कानूं के तब से गंबीर अपराद की कैटेगरी में आता है, बाबा करोली दरबार में जो कुछ हुआ, उसके बाद डॉक्टर सिदार्थ ने बाबा और उनके स्टाफ के खिलाफ F.I.R करवाई, अब यू भी पुलिस इस मामले की जांच कर रही है, वैसे ऐसा पहली बार नहीं और क्यों इनकी वज़े से बागेश्वर सरकार पर सवाल उठते हैं? तो लोग करॉली बाबा बोलते हैं, करॉली बाबा, क्योंकि ये कानपूर के पास करॉली में, लेकिन पूरा नाम इनका क्या है? इन भाज साब का पूरा नाम जो है, वो है डॉक्टर संतोष सिंग भधारिया, ये इनका पूरा नाम है, यानि ओरिजिनल नाम, आज कल इनको करॉली बाबा लोग बुलाते हैं इनका बैक्ग्राउंड भी आपको बता देता हूँ पहले ये किसान थे खेती करते हैं ठीक है? हो सकता है उसके बाद बाबा बन गए हो? नहीं! उसके बाद फिर ये आईरवेद के डॉक्टर बने आईरवेद डॉक्टर बने ठीक है बाई हो सकता है डॉक्टर बनने के बाद फिर इनको लगा होगा कि बाबा बन जाते हैं नहीं! इसके बाद ये किसान नेता बने मतलब इनको पॉलिटिक्स का भी शौक चड़ा तो ये किसान नेता बन गए इसके बाद हो सकता ये बाबा बन गए हो इसके बाद इन्होंने तंत्र मंत्र से इलाज किया ये शुरू किया इन्होंने तंत्र मंत्र से इलाज उसके बाद कानपूर के करॉली में थोड़ी जमीन खरी ली और शनी मंदिर बनवाया ये इनका काम चल रहा है मतलब जैसे हम और आप नौक्रियां बदलते हैं ये भी अपना काम बदलते जा रहे हैं और फिर आश्रम बना दिया मतलब बाबा की यात्रा में संतोश शिंग ने कई पड़ाव देखे एक दिन में बाबा नहीं बने हैं कई चीज़ें ट्राइ करने के बाद उनको लगा ना हो लेट्स बिकम बाबा आज की स्थिती है कि यहां हजारों लोगों की भीडाती है जो अपनी अपनी समस्याएं लेकर आते हैं लोगों की समस्याओं के हिसाब से आश्रम की बकाइदा फीस ली जाती है सौ रुपे से लेकर डेड़ लाक रुपे की पची कटी है इसके बारे में भी बताऊंगा कि डेड़ लाक रुपे लेकर बाबा करॉली दर्बार किस तरह का इलाज करते हैं आपको दरबार का एक वीडियो दिखाता हूं जिसमें एक लड़की कह रहे है कि बाबा जी मेरी हाइट कम है कद कम है कम उस कद को बढ़ा दीजे हाइट बढ़ा दीजे बाबा जी क्या कह रहे हैं जरा सुनिए बाबा जी इतनी आखे बंगे ओम इनकी धाई से तीन इंच लंबाई बढ़ाने के श्मतिरा दीजा इच्छा विचार साइब बढ़ दीजा ओम कह रही तो बढ़ानी पड़ेगी ओम बढ़ा दीजे धाई से तीन इंच लंबाई ओम श्च्रण खें रहे हैं आगे रखी जाए पीछे भीरे तब बीष्मतिरा दीजाई लंबाई बढ़ा दीजाई observator आख खोलिए अब आप मुमेंट करेंगी तो आपको लगए कि आप लंबे हो गए हैं और वही स्मृतिया आपको लंबा करेंगी कैसा लग रहा है लग रहा है कि मैं लंबी हो रही हूं तो वो समस्याना यहीं पर है अब ये शिवजी का यही काम बचा है कि वो लोगों की हाइट बढ़ाएंगे एक बाबा के बोलने पर कि हाइट बढ़ा दीजिए कितनी हाइट बड़ी लड़की की एक सेंटीमीटर भी बड़ी क्या यह हिंदू धर्म को लेकर जो सवाल खड़े होते हैं वो ऐसे बाबाओं की बज़े से खड़े होते हैं आप यह सब करेंगे तो लोग तो सवाल खड़ा करेंगी इतना पुराना सनातन धर्म वहाँ एक से एक जो है महान रिशी हुए यहां भाई सब बैठके हाइट बढ़ा रहे हैं 5-6 इंच ओ शिव हाइट बढ़ा दो यह काम बचा है बगवान शिव का हाइट बढ़ा ने का ऐसे लोगों की बज़े से कोई बागेश्वर सरकार हों कोई दूसरे बाबा हों उन लोगों को सवाल जहलने पड़ते हैं करावली बाबा किस तरह से आखों कि अगमबीर बिमारी लिघ् niż ग्लुकोमा का इलाज कर रहे हैं उसका दावा कर रहे हैं क्या क्योंकि इस वीमारी में मरीज के आखों की रोष्णी भी चली जाती है लेकिन बाबा सब के सामने ग्लुकोमा की सर्जरी कर रह पुरानी आख निकाल कर नहीं आख लगवा रहे हैं सब के सामने जरह देखिए इदर आप बेटा खड़े हो सामने सामने खड़े होई इसको साफ नहीं दिखता नहीं दिखता पर चंग ये जाए आखों का और गलुकॉमा नमा जो असाद दिर होगा जिसकी दसानसार में अभी तक कोई चिकिस्टा नहीं है कोई दवा नहीं उसकी सद्री की जाए आखे बन सुशुरुत इसकी सद्री आप करें देखो सब लोग गलुकॉमा की सद्री हो लिए कैसे की जारी सद्री देखो सब लोग आखों की जो नसे हैं नर्व है वो दिमाग से जोड़ दी जाए सारी जो नस नहीं है नर्व नहीं नहीं बना दी जाए मस्तिस जोग दी जाए सब गंदगी निकाल दी जाए बरी वही मस्तिस और आखों की से आखों से ताकि वच्छा देख सके रोग मुक्तों सके गलुकॉमा से ओम सरजरी की जाए पूरी गंदगी बार अब यह भाज साब बाबा जो हैं यह बैट के कह रहे हैं कि सरजरी कर दो गंदगी निकाल दो इस वीडियो में बाबा करॉली ने सुश्रूत का जिक्र किया कि सुश्रूत तुम करो सरजरी यह सुश्रूत कौन है आपको पता है विश्व का पहला सरजन जी ने माना जाता है आयरुवेद में उनका योगदान बहुत बड़ा है वो वहाँ से ऐसे कमांड दे रहे हैं जैसे वहाँ से कहीं से शुश्रूत जी जो है वो बैटके बच्चे का इलाज कर रहे हैं यह क्या यह हिंदू धर्म का यह लोग क्या कर रहे हैं यहां बाबा अपने योगदान से मरीजों का इलाज करने का दावा कर रहे हैं यह चल क् प्रिकल चेत्रे से जुड़ी बीमारी की बात आप बाबा का दूसरे दूसरा इनर वीडियो में देखिए करॉली बाबा ये भी दावा करते हैं कि वो एक साथ दरबार में बैटे सबी लोगों की भूत और भविश्य में देखने की शक्ति चीन लेते हैं यानि वो जिसे चाह हैं वो अपने भूत काल यानि पास्ट का सब कुछ बुला देते हैं बाबा का दावा है कि वो भूत काल और भविश्य काल का दौर बंद कर सकते हैं एक बड़ देखिए भी आपको परमान की रूप में बताएं अभी आपको भूत काल में देखने का दौर बंद कर दिया ग मतलब करने कुछ भी नहीं दिखाई देगा सिरबंधेरा अट्राई कर सकते भोग स्रग्डाई करिए पूरी दम लगा ये पूरी ताकर लगा ये कुछ नहीं देखेंगा Πीछ प्छे कन कि कि किसी को दिखराई कुछ अगर किसी को दिख रहा हो तो अग historically कुछ ही चल रहा है भाई किसी को पास्ट नहीं दिखेगा किसी को फ्यूचर नहीं दिखेगा बोस वहां किसी को दिख रहा हो ना दिख रहा हो पाटशाला में सब को दिख रहा है कि ये क्या खेल चल रहा है करॉली बाबा के दर्बार में दावा किया जाता है कि यहां असाद्धे रोगों का इलाज हो जाता है यानि जिनका कहीं इलाज नहीं उनका इलाज वो कर रहा है और इसी के चक्तर में बड़ी संख्या में लोग पहुंचते हैं दरबार में सबसे पहले रजिस्ट्रेशन होता है 100 रुपया लेका रजिस्ट्रेशन के बाद पूजा कराने के 51 100 रुपय लिए जाते हैं बावा से विशेश यग्य करवाना हो तो 1.5 लाख रुपया लगता है एक लाख 51 हजार विशेश पूजा में हवन लुद्राबिशेक, विश्नु सहस्त्र नाम यग्य दर्वार में आमने सामने मुलाकात, दिमाग से नेगटिव स्मृतियों को हटाने का दावा ये सब चलता है अब ये लोग ये पैसा लेके काम करते हैं इसके चक्कर में जो वेक्ती ही कोई पैसा नहीं ले रहा जो सनातन की बात कर रहा है बागिश्वर सरकार वो भी सवालों के गेरे में आ जाते हैं लोग वो लगता है वो भी पैसा लेते हों यहां तो पैसे के लेके हो रहा है हवन के लिए डेड़ लाग की महंगी फीस लेने पर बाबा करॉली का तर्क है कि जब महंगे अस्पतालों में महंगी फीस दे सकते हैं तो बाबा के दर्वार में मोटी फीस क्यों नहीं दी जा सकती क्यों देंगे बॉस क्यों देंगे आप संत हो न आप तो कह रहे हो कि भाई आप इश्वर के से connected हो तो पैसे का क्या करना है करॉली बाबा का ये दावा है कि वो इश्वरिये चिकित्सा के जरिये लोगों का इलाज करते है वो ये भी दावा करते हैं कि आश्रम में जादू टोना नहीं करते हैं बलकि वैदिक विधी से इलाज करते हैं ये कौन सी वैदिक विधी है बोस कि सुश्रूत तुम आखो क्या इलाज कर दो शिवजी आप हाइट बढ़ा दो ये कौन सी वैदिक विदी है ये सनातन को हिंदू धर्म को आप अपमानित कर रहे हो जो लोग बाबा के धर्वार में नहीं पहुच पाते हैं उनके लिए बाबा करॉली ने पूजा समगरी जी कुरियर से बेजने की भी सुविदा रख रही है मतलब पूरा बिजनेस मॉडल है कुरियर से समान जा रहा है अपनी वेबसाइट पर बाबा ने अलग-अलग पूजा समगरी की पूरी लिस्ट डाल रखी है सो रुपया से लेकर साड़े तीन हजार रुपय तक की पूजा समगरी है वहाँ वो बागेश्वर सरकार कहते है हनुमान चालीसा का पार्ट कर लो हनुमान जी कश्ट दूर करेंगा उससे भी लोगों को दिक्कत है यहाँ भाई साब पूजा समगरी बेच रहे पूरा बिजनेस मॉडल बना दिया है और इससे होने वाली कमाई के बदले में इंकम टैक्स भी देने का दावा करते है बाई मैं तो इंकम टैक्स दे रहा हूँ इलाज करने के तरीकों पर बाबा का अपना तर्क है आज टाइमसनाउ न भारत ने भी उन से सवाल किये थे एक बार सूनिए वो क्या जवाब देखेगा कि दरीब आदमें के लिए बगएर हवन के विची किस्सा है मैं सनिवार सनिवार उनके लिए हवन करता हूं आते हैं वो लोग रॉला देख रहे हैं कि अभी तो डेड़ लाक लेता हूं दस लाक लूगा देखता हूं कौन रोकता है अब ये भी समझे कि डॉक्टर संतोष सिंग भदोरिया जो आज करॉली बाबा बने हुए है किस तरह बाबा करॉली बन गए और कैसे उन्होंने अपना दर्बार लगाना शुरू किया जैसे मैंने आपको बताया कि बाबा करॉली का नाम डॉक्टर संतोष सिंग भदौरिया है 1993 में संतोष सिंग भदौरिया ने राधा रमण मिश्रा से दीख्षा दी कानपूर के रहने वाले राधा रमण मिश्रा तंत्रमंत्र जानते थे संतोष सिंग बदौरिया का दावा है कि 1997 में राधा रमण उनके सपने में आये राधा रमण ने सपने में ही संतोष सिंग को तंत्रमंत्र की शिक्षा दी 2001 में संतोष सिंग बदौरिया ने लवकुष आश्रम शुरू किया लवकुष आश्रम में संतोष सिंग बदौरिया लोगों का इलाज करते हैं बदौरिया का दावा है कि 28 नवंबर 2016 को इन्हें इश्वर ये शक्तिया अप्राप्त हो आश्रम में कामक्या देवी और राधा रमन मिश्रा का मंदिर है आश्रम का मैनेजमेंट संतोष सिंग बदौरिया के बेटे लव और कुछ देखते हैं डौक्टर संतोष सिंग बदौरिया को लोग करौली बाबा के नाम से जानते हैं लवकुष आश्रम कानपूर के करौली में 14 एकड़ में फैला है आश्रम की सुरक्षा के लिए 24 गंटे 7-8 गनर तैनात रहते हैं एतनी ही इश्वर ये शक्तियां हैं तो लोगों से पैसा क्या ले रहे हैं बहुत फिर इश्वर से पैसा लीजिए न या आपने कुछ चमतकार कीजिए इतना भगवान शिव जी को कह रहे हैं हाइट बढ़ाईए सुश्रूत को कह रहे हैं इलाज कीजिए लक्षमी जी को भी बोलिए कि मेरे अकाउंट में डाल दीजिए पैसा लोगों से काया ले रहे